हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल LearnWithFun में स्वागत है। अ, आज हम noun के बारे में अ, पढ़ेंगे। अ, मैं noun जब सिखाती हूँ अ, बच्चों को तो उसके लिए मैं राइम का यूज़ करती हूँ। फर्स्ट मैं बच्चे के साथ सिंग करती हूँ, देन मैं उसे कुछ noun से रिलेटेड एक्टिविटीज़ देती हूँ, तो जिससे कि बच्चे के लिए बहुत ईजी हो जाता है। सी, फर्स्ट है noun. Noun is a naming word, a person, place, animal and things, जो कि बच्चे को पता है कि noun क्या होता है। अ, फिर मैं बच-, इसको सिंगिंग वे में, अ, बच्चे को कराती हूँ, like noun is a naming word, a person, place, animal and things. Noun is a naming word, a person, place, animal and things. ऐसे करके मैं उसे वन, अ, फाइव टू सिक्स टाइम उसे बच्चे को ये बार-बार कराती हूँ, तो बच्चे को ये, अ, लर्न हो जाता है। देन बच्चा उसे ईजिली, अ, समझ पाता है कि noun क्या होता है, person, place, animal and things. Then एक स्मॉल सी एक्टिविटीज़ हो, एक्टिविटी होती है जो कि मैं, अ, बच्चे को देती हूँ। This is a chart. See, a noun is a, तो बच्चे को मैं यहाँ पे पर्सन, अ, के लिए कुछ एक्टिविटीज़ देती हूँ। यहाँ पे एक पर्सन है, पर्सन में बच्चे को बताते हैं कि, अ, uncle, girl, mom, superman, dad, boy, girl, uh, friend and sister. कोई भी पर्सन जो कि आपके आसपास है, लाइक, अ, अगर घर पे कोई, अ, दूध वाला आ रहा है या मेड आ रही है या फिर, अ, आप शॉप पे लेके जा रहे हैं तो शॉपकीपर है, तो ये सारे के सारे कौन है, ये पर्सन है। तो बच्चे को पता हो जाता है कि पर्सन कौन होता है। देन आप एक, अ, अ, छोटा सा हर टाइप से ड्रॉ कर सकते हैं। फिर बच्चे से पूछेंगे, अ, प्लेस, आपका फेवरेट प्लेस बताइए, तो बच्चे से बच्चा इजीली बता पाएगा कि मेरा फेवरेट प्लेस है, अ, अम, गुरुद्वारा या फिर, अ, मॉल या फिर जो भी बच्चे को अच्छा लगता है, like school, library, station, mall and store, hospital, lab, जो भी बच्चा मतलब, अ, उसको एवनी मतलब प्लेसेस के बारे में, कौन-कौन से प्लेस पे आप गए हो, आपने कौन सा प्लेस देखा है, आपके पापा कहाँ जाते हैं, मम्मा, अ, कौन से प्लेस आपको लेके गई थी, इस तरह से आप उसे कन्वर्सेशन कर सकते हैं, जिससे बच्चे, बच्चा अपने बारे में बता पाएगा कि उसने कौन-कौन से प्लेस देखे हैं। तो बच्चा प्लेसेस, प्लेस के नाम अच्छे से लर्न कर पाएगा। देन आप एक एक्टिविटी और दे सकते हैं, थिंग्स। आप बच्चे किससे पूछेंगे कि आपका फेवरेट टॉय कौन सा है या फिर आपको आपकी फेवरेट थिंग्स कौन सी है कि जो मम्मा आपके लिए लाए हैं। आप कैसे सोचते हो कि मम्मा आपके लिए बहुत सारी थिंग्स लाए या कौन कौन सी थिंग्स लाए, तो बच्चा आपको बताएगा मम्मा आप मेरे को तो बैलून चाहिए या कप चाहिए, कॉस्ट्यूम चाहिए, शूज़ चाहिए, या मेरे पास ये है, या फिर मुझे, आ, ये पसंद है। तो वो थिंग्स की वो लिस्ट बना पाएगा और वो, आ, ईज़िली समझ पाएगा कि थिंग्स में क्या क्या आता है। नेक्स्ट हम उसे एक्टिविटी देते हैं person person place and animal things. यहाँ पर आप उसे एक चार्ट लिस्ट बना के दे सकते हैं। तो उसे बच्चे को बोलेंगे बेटा आप मुझे बताओ कि आपका फेवरेट पर्सन कौन है, आपको कौन पसंद है फैमिली में, या आपके फ्रेंड सर्कल में पसंद कौन है, या आपको कौन सा मतलब आपको डॉक्टर बनना पसंद है, आपको क्या बनना है। तो बच्चों को बहुत सारे नेम लर्न हो जाते हैं ऐसे करने से। एंड हमारे इन्वॉल्वमेंट से बच्चा बहुत सारी चीज़ें ईज़िली सीख पाता है। लाइक आप प्लेस के बारे में जस्ट उससे पूछोगे कि बेटा हम ना उस दिन वहाँ गए थे ना, आपको कैसा लगा था वहाँ पर जाके, तो आप बच्चे को अच्छा वो वाला प्लेस आपको कैसा अच्छा लगा, अगर हम समर में इस वाले प्लेस जाएँ तो आपको ऐसा कैसे लगेगा, या फिर अब हम कौन से प्लेस नहीं जा पा रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चन करके और फिर बच्चे को बोलो अच्छा अपने फेवरेट प्लेसेस के नेम लिखो जहाँ हम जाना चाहते हैं या आप जाना चाहते हो, है ना। फिर आप थिंग्स के लिए बोलोगे कि बच्चा अब मेरे को ना अपनी फेवरेट थिंग्स लिख के दिखाओ। यहाँ पे आप पेरेंट्स थोड़ा थोड़ा, फ्रेंड्स अपना थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूशन खुद भी दे सकते हैं। बच्चे से बोले अच्छा एक मेरा नेम फेवरेट मैं लिखती हूँ, एक आप आप लिखो, तो पता चलेगा कि बच्चा पता कर पाता है कि मम्मा का फेवरेट पर्सन ये है। फिर बच्चा अपना फेवरेट पर्सन बताता है, आप अपना फेवरेट प्लेस बताओगे। ऐसे करते करते बच्चे की मेमोरी में आ जाता है कि पापा का फेवरेट प्लेस वो है, मम्मा का फेवरेट प्लेस ये है। तो बच्चा ऐसे करके things, place, animal and everything easily learn कर पाता है। तो ये एक्टिविटीज़ बच्चे के लिए बहुत हेल्पफुल होती है। सो पेरेंट्स प्लीज़ इस तरह से आप पढ़ाइए अपने बच्चे को, और लर्निंग जो होती है वो प्लेफुल होनी चाहिए, जिससे बच्चा बहुत ईजिली ग्रास्प कर पाए। सी मैंने एक यहाँ पे noun टाउन बनाया है जिसमें मैंने बच्चे अपने बेटे के लिए ये बनाया था, जिसमें मैंने see this is noun town, मैंने यहाँ पर बहुत सारी पिक्चर्स उससे पेस्ट कराई है। वहाँ पे उसने कुछ फिशेस, फिश उसको लगा कि noun होता है, and boy is a noun, ball is a noun and places उसने uh, uh, कुछ पेस्ट किए हैं। तो आप इस तरह से उसको कटिंग डाल के और इस तरह से नेम उसने अपने राइटिंग में राइट लिखा है, ये आप इस तरह की एक्टिविटी बच्चे को करा सकते हैं। वो कटिंग करेगा, खुद से कट करके वो उसे एक चार्ट पे पेस्ट करेगा, तो ये बच्चे को बहुत क्रिएटिव तरीके से उसे लर्न हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye friends.